मुरादाबाद नगर निगम द्वारा भले ही विकास कार्यों को प्राथमिकता के साथ कराए जाने की बात कही जा रही हो, लेकिन मुरादाबाद नगर निगम के वार्ड संख्या 23 में इन दिनों विकास कार्यों को लेकर क्षेत्र की जनता द्वारा अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दी जा रही हैं। जहां क्षेत्रीय पार्षद का ये कहना है कि वे लगातार विकास कार्यों को प्राथमिकता के साथ करा रहे हैं तो वहीं कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं जहां पर सौतेलापन होता दिखाई दे रहा है। अगर हम बात वार्ड संख्या तेईस के अंबेडकर नगर और मोहल्ला हुलसनगंज की करें तो यहाँ पर अभी भी विकास की काफी जरूरत है। क्षेत्रीय पार्षद लगातार इस तरफ अपना ध्यान देने की बात कह रहे हों, लेकिन वार्ड संख्या तेईस में अभी भी कितने ही ऐसे मोहल्ले हैं जहां पर सड़क और टूटी फूटी नालियां अपनी अनदेखी को बयां कर रही हैं, जबकि क्षेत्रीय पार्षद का अपना मोहल्ला साफ और स्वच्छ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर सफाई कर्मचारी लगातार सफाई व्यवस्था को अंजाम दे रहे हैं। वार्ड तेईस में कुछ जगहें ऐसी हैं जहां पर सड़क बनी ही नहीं है, लगातार शिकायतें की जा रही हैं, लेकिन क्षेत्रीय पार्षद द्वारा कुछ खास मोहल्लों में ही विकास को कराने का काम किया जा रहा है। नगर निगम के वार्ड संख्या तेईस फाजलपुर अंबेडकर नगर में जहां मुख्य मार्ग काफी बेहतर हो चुके हैं, तो वहीं आवास विकास की सीमा से लगा मोहल्ला हुलसनगंज अभी भी विकास को तरस रहा है। कब्रिस्तान जाने वाला मुख्य मार्ग गंदगी से हटा हुआ है, तो वहीं अंबेडकर नगर में कई जगह लोगों द्वारा शिकायतें की गई हैं। अब देखना ये होगा कि क्षेत्रीय पार्षद इस ओर क्या कदम उठा पाते हैं, ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन इस इलाके की समस्या का समाधान कब होगा ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल जरूर दिखाई दे रहा है।
सफाई के लिए तो कोई आता नहीं है महीने में का चक्कर मार दे किसी ने साफ सफाई कहते हैं निकल के चले जाते हैं।
अच्छा तो पार्षद जी से कभी शिकायत करी आपने?
पार्षद जी से ताम फिर शिकायत करी है वो तो सुनते ही ना अपने मोहल्ले में कराते हैं होली का त्यौहार है ना होली के त्यौहार पर कोई साफ सफाई करने के नहीं आया।
तो उनके मोहल्ले में कैसे कैसे
उनके मोहल्ले में तो रोज साफ सफाई हो गया रोज चूना पड़ता है।
आज आज कैसी साफ़ सफ़ाई हुई जैसे होली का त्यौहार आ रहा है?
हमारी तरफ कोई आया ही ना पार्षद जी की तरफ आते हैं बस करने के नहीं।
आज कैसी सफ़ाई हो रही है उनकी तरफ़ आज?
बढ़िया सफाई हो रही है उधर तो चूना सब में पड़ा हुआ है।
अच्छा। आप क्या क्या चाहते हैं आप?
हम चाहते हैं कि हमारी तरफ भी साफ सफाई होनी चाहिए।
गंदे के कारण किस तरह से जैसे अब
गंदगी से तो मच्छर बहुत परेशान करते हैं।
जी साफ़ सफ़ाई होनी चाहिए।
साफ सफाई होनी चाहिए इधर सुनता ही नहीं कोई भी।
ठीक है।